नमस्कार दोस्तों, इस चैनल पर आने के लिए धन्यवाद। कृपया हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे इस चैनल पर हिस्ट्री एंड biography और बहुत अच्छी अच्छी कहानी भी आती रहेगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, क्या आप सभी जानते हैं कि डॉक्टर वर्गीज कुरियन कौन है? इस वीडियो में हम डॉक्टर वर्गीज कुरियन की जीवनी के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। डॉक्टर वर्गीज कुरियन का जन्म 26 नवंबर 1921 को केरल के कोझिकोड में एक सीरियाई एंग्लिकन ईसाई परिवार में हुआ था और कोयम्बटूर जिले, अब इरोड जिले, तमिलनाडु में में Diamond Jubilee Higher Secondary School, Gobichettipalayam में स्कूली शिक्षा प्राप्त की, जबकि उनके पिता ने वहां के सरकारी अस्पताल में सिविल सर्जन के रूप में काम किया। उन्होंने 14 साल की उम्र में मद्रास, अब चेन्नई में लोयोला कॉलेज में प्रवेश लिया। 1940 में भौतिकी के साथ विज्ञान में स्नातक की उपाधि प्राप्त की और फिर इंजीनियरिंग कॉलेज, गिंडी से मैकेनिकल इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री प्राप्त की, जो उस समय विश्वविद्यालय का हिस्सा था। मद्रास 1943 में उन्हें हर वर्ग में अपनी उम्र के हिसाब से युवा होने के कारण खुद की रक्षा करनी पड़ी। उनके अनुसार इसने उनकी स्वतंत्रता की भावना को विकसित किया। उन्होंने 22 साल की उम्र में अपने पिता को खो दिया और उनके बड़े चाचा अपने परिवार को त्रिचूर, अब त्रिशूर, में अपने घर ले गए। एक उत्सुक सैन्य कैडेट और कॉलेज में एक बॉक्सर, जब वो एक इंजीनियर के रूप में सेना में शामिल होना चाहता था, तो उसकी मां ने उसे टाटा स्टील तकनीकी संस्थान, जमशेदपुर में शामिल होने के लिए राजी कर लिया, जो उसके चाचा द्वारा प्रबंधन की सिफारिश पर था, जो एक निदेशक थे टाटा, और जहां से उन्होंने 1946 में स्नातक की उपाधि प्राप्त की। लेकिन जल्द ही खुद को अपने चाचा के हैंगर ऑन और यस्मिन से दूर जाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने छोड़ दिया और भारत सरकार की छात्रवृत्ति के लिए आवेदन किया और उन्हें डेयरी इंजीनियरिंग का अध्ययन करने के लिए चुना गया, एक अप्रासंगिक अनुशासन, उनके आश्चर्य और अनिच्छा के लिए। लेकिन इस बार उनके चाचा, अब तक वित्त मंत्री, ने उन्हें जमानत देने से इनकार कर दिया। इस प्रकार उन्हें बेंगलोर में Imperial Institute of Animal Husbandry, अब नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, दक्षिणी स्टेशन, बेंगलुरु भेजा गया।
जहां उन्होंने नौ महीने बिताए और केवल अमेरिका भेजे जाने के लिए बोली लगाई। यहाँ भी मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी में कुछ डेयरी ऐच्छिक चुनकर, बल्कि पूरी तरह से। उन्होंने 1948 में मैकेनिकल इंजीनियरिंग, धातु विज्ञान, परमाणु भौतिकी में एक नाबालिग के साथ में मास्टर डिग्री के साथ वापसी की। वहां रहते हुए, जब उन्होंने खुद को पाया नस्लवादी जिब्स के अंत में, उनके शब्दों में, उसमें भारतीय, उसे मूल निवासियों को उनके स्थान पर वापस रखते हुए देखा। बाद में, वे कहते थे, मुझे भेजा गया था डेयरी इंजीनियरिंग का अध्ययन करने के लिए, केवल सरकारी छात्रवृत्ति पर। हालांकि मैंने थोड़ा धोखा दिया और धातुकर्म और परमाणु इंजीनियरिंग विषयों का अध्ययन किया। बहुत दूर होने की संभावना है मेरे शीघ्र ही स्वतंत्र होने वाले देश के लिए और स्पष्ट रूप से मेरे लिए अधिक उपयोगी है। उन्होंने उद्देश्य की भावना के साथ अंततः उन्नीस सौ बावन तिरपन में न्यूजीलैंड को सरकारी प्रायोजन पर, जो उस समय सहकारी डेयरी का गढ़ था, और ऑस्ट्रेलिया में, जब उन्हें amul डेयरी स्थापित करना सीखना था, डेयरी प्रौद्योगिकी में प्रशिक्षण दिया। उन्नीस सौ उनचास में कुरियन को भारत सरकार द्वारा बॉम्बे प्रांत, बाद में बॉम्बे राज्य और अब 1960 से गुजरात राज्य का हिस्सा, में आनंद में अपने रन डाउन प्रायोगिक क्रीमरी में भेजा गया था और सेवा करने के लिए आधे अधूरे मन से काम करना शुरू कर दिया। उनकी मास्टर डिग्री के लिए उनके द्वारा दी गई छात्रवृत्ति के खिलाफ अपनी बॉन्ड अवधि से बाहर उन्होंने सप्ताहांत पर बॉम्बे शहर जाने के लिए अपना समय निकालना शुरू कर दिया और काम के बहाने या फिर त्रिभुवनदास पटेल के आदिम डेयरी उपकरणों के साथ स्वेच्छा से छेड़छाड़ करने लगे, जिन्होंने किसानों के दूध को संसाधित करने के लिए उनकी मदद मांगी थी। 1946 में एक हड़ताल, पास के कायरा, अब खेड़ा में अपना दूध खरीदने के लिए एक सहकारी समिति का गठन किया। उन्होंने पहले ही सरकारी नौकरी को बीच में ही छोड़ने और आनंद को छोड़ने का मन बना लिया था, लेकिन त्रिभुवनदास ने उन्हें छोड़ने के बाद उनके साथ वापस रहने और अपनी डेयरी स्थापित करने में मदद करने के लिए राजी कर लिया। त्रिभुवनदास के प्रयासों और किसानों द्वारा उन पर रखे गए विश्वास ने कुरियन को आनंद में उस डेयरी सहकारी कैरा जिला सहकारी दुग्ध उत्पादक संघ लिमिटेड KDCMPUL, जिसे amul डेयरी के रूप में जाना जाता है, की स्थापना के लिए खुद को समर्पित करने के लिए प्रेरित किया। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मुझे आशा है कि आप सभी को वीडियो पसंद आया। कृपया हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।